Hello, good morning my dear student. Today I will discuss on complex number. हम आज complex number के बारे में पढ़ेंगे। Complex number होता क्या है, complex number की ज़रूरत क्यों पड़ी और ये इसका आ, मतलब अपने पास में नीड क्या है। तो आपको पता होगा कि जितनी भी आपके पास में अंडररूट में नेगेटिव वैल्यू आती हैं, कोई भी नेगेटिव वैल्यू एक्स है, इसकी आप कोई भी वैल्यू फाइंड आउट नहीं कर सकते, इसकी आप कोई भी वैल्यू फाइंड आउट नहीं कर सकते। तो उस केस में उस केस में क्या हुआ था कि मैथमेटिशियन हुए थे जिनको बोला गया महावीर, जो 850 में, और भास्कराचार्य जो 1150 में, उन्होंने एक पुस्तक में गणित सा आ, मतलब मैथमेटिक्स और एल्जेब्रिक वैल्यू में ऋणात्मक वैल्यूओं के लिए और नेगेटिव वैल्यूओं के लिए इन्होंने उस चीज़ को एक अलग मीन्स में डिफाइन किया गया था उस चीज़ को। जैसे और एक और जो मैथमेटिशियन हुए थे जिसमें क्या है कि ये क्या है, रियल वैल्यू नहीं आती है। क्या नहीं आती है? रियल वैल्यू नहीं आती है। तो इस चीज़ को इन्होंने क्या किया, कन्वर्ट कर दिया था। इस चीज़ को कन्वर्ट करने के लिए एक आयलन नामक वैज्ञानिक हुए थे जिन्होंने अपने ही नाम के ऊपर इन्होंने इस वाली चीज़ को नाम दिया था, जिसमें से मैं क्या कर सकता हूँ कि माइनस वन को अलग लिख लिया था और अंडर रूट एक्स को अलग लिख लिया था। और जो माइनस वन अंडर रूट में है इस वाली चीज़ का जो आयलन नामक साइंटिस्ट थे, आयलन नामक वैज्ञानिक थे, उन्होंने 1748 में इस चीज़ का एक नाम डिफाइन किया था और उस नाम को ही बोला गया क्या, iota. उस नाम को क्या बोला गया, iota. उस नाम को ही बोला गया आपके पास में क्या, iota, जिसको अपन ज़्यादातर अपन किससे डिनोट कर दिया जाता है, आई से डिनोट कर दिया जाता है। जिसको अपन क्या बोल देते हैं, iota. क्या बोल देते हैं आपके पास में, iota बोल दिया जाता है। क्योंकि आप नेगेटिव में आप वैल्यू कोई भी डिफाइन नहीं, फाइंड आउट नहीं कर सकते, तो उसके लिए आयलन नामक साइंटिस्ट थे, उन्होंने 1748 में iota नामक iota नाम दिया था किसको, अंडर रूट माइनस वन को। क्यों क्यों दिया था, क्योंकि ये क्या है आपके पास इमेजिनरी वैल्यू है, इसके अपने पास रूट्स डिफाइन नहीं कर सकते, तो उसके लिए इन्होंने एक डिफाइन कर दिया गया था और उसके लिए आपने क्या दिया था, क्या iota नाम दे दिया गया था। तो जो भी iota वाली डिजिट हैं, जो भी iota वाले कॉपी से जो भी आपके हैं, तो उस उनको बोला जाता है क्या, इमेजिनरी number. उनको क्या बोला जाता है आपके पास में जो भी ऋणात्मक वैल्यू होती हैं, जैसे जिनका अंडर रूट अपन निकाल नहीं सकते, जैसे मान लो अंडर रूट एट है, तो इसको अपन क्या बोल रहे हैं, अपन इमेजिनरी number. इसकी अपन इमेजिन कर सकते हैं, अपन इसकी रियल वैल्यू अपन फाइंड आउट नहीं कर सकते, तो इसको क्या बोला जा रहा है अपने पास, इमेजिनरी number. इसको अपन क्या बोल देते हैं, इमेजिनरी number.
इसको अपन क्या बोल देते हैं, इमेजिनरी number. ठीक, तो इसमें से इन्होंने क्या किया था, अंडर रूट वन को अलग, अंडर रूट एट को अलग, और यहाँ से अपन क्या कर सकते हैं, इसको नाम दे दिया गया क्या, iota. तो इस तरीके से अपन ने क्या किया था, iota का उत्पत्ति हुई, iota का डिफाइन किया गया। अब देखिएगा iota को डिफरेंट डिफरेंट टर्म, तो जिसमें भी आपके पास iota होगा उसको क्या बोला जाएगा, आपके पास इमेजिनरी number बोला जाएगा। क्या बोला जाएगा, इमेजिनरी number. तो देखिए iota की पावर के ऊपर पावर क्या होती है, तो उससे क्या बोलता है, तो सबसे पहले आपको पता चल गया, क्या पता चल गया कि iota इज इक्वल टू क्या होता है आपके पास, अंडर रूट माइनस वन। अब देखिए यहाँ से पता चलता है आपके पास iota स्क्वायर, तो iota स्क्वायर का मतलब होता है आपके पास में क्या, under root minus one, under root minus one. तो यहाँ से जब किसी के ऊपर पावर कर दिया जाता है, अंडर रूट हट जाता है, तो यहाँ से क्या निकल जाएगा अपने पास माइनस का वन। तो iota स्क्वायर की वैल्यू कितनी हो जाती है, माइनस वन। ठीक है, अब इसके बाद में आता है आपके पास iota की पावर थ्री, तो इसकी वैल्यू आती है, इसको अपन लिख सकते हैं iota स्क्वायर मल्टीप्लाइड में iota. ठीक है, iota स्क्वायर मल्टीप्लाइड में क्या लिख सकते हैं, iota लिख सकते हैं। और ये होता है आपके पास में क्या, माइनस वन मल्टीप्लाइड में क्या हो जाएगा, iota. तो iota की पावर थ्री की वैल्यू हो जाती है, वो क्या हो जाती है आपके पास में, माइनस का iota. इसके बाद आता है आपके पास iota की पावर फोर, तो iota की पावर फोर को अपन लिख सकते हैं iota की power two multiplied by iota की पावर टू। तो जब आपके पास में बेस सेम होते हैं तो पावर आपस में क्या हो जाती है, ऐड हो जाती हैं। तो इस तरीके से आपके पास में क्या हो जाएगा, ये माइनस का वन मल्टीप्लाइड में माइनस का वन, क्योंकि iota स्क्वायर की वैल्यू आप ऊपर देख सकते देख चुके हो कि हम क्या होती है माइनस वन, तो माइनस वन माइनस वन इसका कर दोगे तो क्या हो जाएगा आपके पास में प्लस का वन। तो iota फोर की वैल्यू कितनी आती है, प्लस का वन। अब देखिए जब भी आपके पास में iota की पावर फोर एन की टर्म में बनेगा तो उसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, वन। तो इसीलिए आप जितनी भी आपके पास में पावर होती है उनको आप क्या तोड़ोगे, फोर के मल्टीपल में तोड़ दोगे। तो इससे आप इसका यूज करोगे, फोर के मल्टीपल में तोड़ दोगे। ठीक है, तो यहाँ से अपन किसी की भी वैल्यू निकाल सकते हैं। जैसे सपोज that आपके पास में दे दिया गया, सपोज that आपके पास में दे दिया गया कि iota की power thirty two, iota की पावर थर्टी टू, तो इसको अपन क्या लिख सकते हैं, iota की पावर फोर और इसकी पावर कितना हो जाएगा एट। तो क्या कि पावर आपस में मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो ये हो जाएगा आपके पास में कितनी, iota की पावर फोर की वैल्यू वन और एट पावर इसके पास में, तो ये हो जाएगा आपके पास ओनली सिंगल वन। ठीक है, अगर यहाँ पर अपने पास में होता iota की पावर थर्टी नाइन, ठीक है, तो इसको अपन क्या तोड़ते कि iota की पावर फोर मल्टीप्लाइड बाय नाइन, तो ये कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स। अब कितना बचा हुआ है, iota की पावर थ्री बचा हुआ है। तो ये, ये वाली जो वैल्यू है वो क्या दे देगी आपके पास में, वन दे देगा, और iota क्यू की वैल्यू कितनी हो जाती है आपके पास माइनस के iota. तो डायरेक्टली क्या आ जाएगा आपके पास iota की power iota minus one iota आएगा।
तो इस तरीके से अपन क्या कर सकते हैं, डिफाइन कर डिफाइन कर सकते हैं। ठीक, तो ये इस तरीके से अपन क्या करते हैं, iota की कोई सी पावर हो उसकी वैल्यू अपन फाइंड आउट कर सकते हैं। अगर सपोज दैट यहीं पर आपके पास में होता कि iota की पावर माइनस फोर्टी टू होता, तब अपन किस तरीके से फाइंड आउट करते हैं, तो उसके लिए आप क्या कीजिएगा, जब अपन डिनोमिनेटर से न्यूमिनेटर, न्यूमिनेटर से डिनोमिनेटर में चेंज लेके लेके जाते हैं तो पावर क्या होती है, आपस में उनका साइन होता है वो चेंज हो जाता है। तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, iota power forty two, one upon iota power forty two, और इसके लिए क्या कर सकते हैं अपन, वही iota पावर फोर और इसका मल्टीप्लाई कितने से कर दिया आपने टेन, तो कितना बच गया फोर्टी हो गया, और ये कितना बच गया आपके पास iota पावर टू, तो ये हो जाता है आपके पास में कितना, इसकी वैल्यू तो क्या हो जाती है वन हो जाती है, और iota स्क्वायर की वैल्यू कितनी हो जाएगी माइनस वन, तो ये हो जाएगा यहाँ से अपने पास में one multiplied by minus one, और ये हो जाता है आपके पास में कितना, माइनस वन का मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये हो जाएगा माइनस वन, और minus one upon minus one कितना हो जाएगा आपके पास में minus one upon minus one कितना हो जाएगा माइनस का वन। तो इस तरीके से आप माइनस में भी किसी को भी वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हो। इस तरीके से अपन क्या कर सकते हैं, माइनस में भी वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। कितनी भी पावर हो अब आप आसानी से निकाल सकते हो, क्योंकि उसको आपको तोड़ना पड़ेगा फोर के मल्टीपल में। और फोर के मल्टीपल में क्यों तोड़ रहे हैं आपको पता है, क्योंकि iota पावर फोर की वैल्यू कितनी हो जाती है वन हो जाती है, और वन की पावर कितनी भी लगाते जाइए तब भी वैल्यू क्या आ जाएगी आपके पास में वन वैल्यू आ जाएगी, तब भी वैल्यू कितनी आ जाएगी आपके पास में वन। तो इस तरीके से अपन क्या करते जाते हैं सॉल्व। अब देखिए Complex number होता है, Complex number को आप डिनोट किससे करते हो, जेड से। Complex number को डिनोट आप किससे कर सकते, किससे करते हो, जेड को। तो जेड इक्वल टू आपको आपके पास में ये क्या होता है कि Complex number है। अब कॉम्प्लेक्स का कॉम्प्लेक्स का मतलब क्या होता है कि जब दो कॉम्बिनेशन से आपस में बनता है कोई भी number तो उसको क्या बोला जाता है, Complex number. मतलब जिसमें आपके पास में कोई ऐसी संख्या जिसमें आपका रियल पार्ट भी हो और इमेजिनरी पार्ट भी हो, that is known as a complex number. Means complex number is the combination of real part plus imaginary part. इसमें क्या आ सकता है आपके पास में रियल पार्ट और इमेजिनरी पार्ट दोनों होते हैं, तो उनको बोल क्या बोला जाता है आपके पास में Complex number. तो इसको डिनोट कर दिया जाता है आपके पास में क्या, किससे डिनोट कर दिया जाता है, चाहे तो आप ये लिख सकते हो ए प्लस iota बी, चाहे आप इसको इसी तरीके से डिनोट कर सकते हो क्या एक्स प्लस iota वाई, दोनों का मीन्स एक है। तो देखिएगा अगर आप ए प्लस iota बी से डिनोट कर देते हो तब क्या होता है, और आप एक्स प्लस iota वाई तो, तो देखिए यहाँ से आप चलते हो ए प्लस iota बी, तो ए प्लस iota बी से अगर डिनोट कर रहे हो तो ये क्या हो जाएगा आपके पास में, देखिएगा तो ए के ए को जो बोला जाता है उसको क्या बोला जाता है आपके पास में, रियल पार्ट। ए क्या होता है यहाँ पर रियल पार्ट, एंड बी क्या होता है यहाँ पर इमेजिनरी पार्ट।
B is the imaginary part and A is the imaginary, वो A is the real part. Real part मतलब iota का जो भी कोएफिशिएंट होगा वो कहलाएगा आपके पास इमेजिनरी पार्ट, और जो विदाउट iota वाला कोएफिशिएंट होगा उसको बोला जाएगा आपके पास इमेजिनरी पार्ट। तो आपके पास इसको लिखने के लिए जैसे रियल पार्ट को लिखना है तो R E Z equal to अपने पास में क्या है, ए। अगर यहीं पर अपने पास इमेजिनरी पार्ट को लिखते हैं तो इसको लिखा जाता है I M Z equal to Z equal to आपके पास में क्या है यहाँ पर बी, इमेजिनरी पार्ट। यहाँ पर देखिए अब आपके पास में पता चलता होगा, एक होता है आपके पास है प्योर, जब आपके पास में ये चीज़ होती है कि z equal to only A plus iota zero हो, मतलब जो इमेजिनरी पार्ट है वो क्या हो, जीरो हो, तब आपके पास में क्या वो कहलाता है ए इक्वल टू क्या लिख सकते हैं अपन, ए, वो जेड इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, ए। तो इसको बोला जाएगा प्योरली रियल पार्ट, प्योरली रियल, इसको क्या बोला जाएगा, प्योरली रियल बोला जाएगा। ठीक है, जब आपके पास में क्या हो, बी इक्वल टू जीरो हो, तब उसको क्या बोला जाएगा, प्योरली रियल। ठीक है, if, if z equal to ये हो अपने पास में कि zero plus, zero plus iota B, if z equal to ये चीज़ होती है कि zero plus iota B, then Z बराबर क्या हो जाता है आपके पास में, इसको क्या बोला जाएगा आपके पास में क्या, प्योरली इमेजिनरी, इसको क्या बोला जाएगा, प्योरली इमेजिनरी बोला जाएगा। इसको अपन क्या बोल दिया जाता है, purely imaginary, Z is the purely imaginary. ठीक है, क्योंकि इसमें क्या हो जाएगा, रियल पार्ट है ओनली, और इसमें क्या था, इमेजिनरी पार्ट है ओनली, तो ये क्या हो जाता है आपके पास में प्योरली रियल और प्योरली इमेजिनरी। ठीक है, तो अब यहाँ से पता चल गया आपके पास में कि रियल पार्ट क्या होता है, इमेजिनरी पार्ट क्या होता है। तो इस तरीके से अपन क्या कर सकते हैं, डिफाइन कर सकते हैं रियल और इमेजिनरी। तो जेड, जेड इक्वल टू आपके पास में क्या था, ए प्लस iota बी, इसको क्या बोला जाता है आपके पास में, complex number, complex number. A is the real part, B is the imaginary part. A को क्या बोला जाएगा, रियल पार्ट, और बी को क्या बोला जाएगा, इमेजिनरी पार्ट। इसके बाद आता है आपके पास में conjugate of, conjugate of of complex number, conjugate of complex number. Conjugate क्या होता है? कॉन्जुगेट क्या होता है? कॉन्जुगेट ऑफ complex number मतलब complex number का जस्ट अपोजिट, उसको क्या बोला जाता है अपने पास? Conjugate of Z, conjugate of complex number, जिसको हिंदी में बोला जाता है संयुग्मी। इसको हिंदी में क्या बोला जाता है? संयुग्मी। तो देखिए इफ जेड इक्वल टू आपके पास में दे रखा है A plus iota B, then conjugate of Z equal to हो जाएगा आपके पास है conjugate of Z equal to हो जाएगा आपके पास में क्या, ए माइनस iota बी, जिसको डिनोट कर दिया जाता है, जिसको डिनोट कर दिया जाता है किससे, जेड बार से, जिसको अपन डिनोट करते हैं किससे, जेड बार से। मतलब जो iota वाला साइन होता है उसके अपोजिट साइन नहीं लेना क्या कहलाता है, कॉन्जुगेट कहलाता है। अगर suppose that Z equal to, अगर suppose that Z equal to आपके पास में दे रखा है three minus four iota, then conjugate of Z bar is equal to Z bar equal to क्या हो जाएगा आपके पास, थ्री प्लस फोर iota. ठीक है, इसके बाद देखिएगा अगर अपने पास में z equal to minus के फोर प्लस के सिक्स iota दे रखा है तो conjugate of z is equal to Z bar बराबर हो जाएगा अपने पास में माइनस के फोर माइनस के सिक्स iota. ये क्या कहलाएगा आपके पास, कॉन्जुगेट कहलाएगा। अगर suppose that Z equal to अपने पास में दे रखा है क्या, माइनस के एट माइनस के six iota, then conjugate of Z is equal to हो जाएगा आपके पास में क्या कि माइनस के एट प्लस के six iota, that is known as conjugate, मतलब उसको क्या बोला जाता है, संयुग्मी। तो ये चीज़ आपके पास में नॉलेज होना कंपलसरी था। तो इस तरीके से अपन क्या कर सकते हैं, इस चीज़ को डिफाइन कर सकते हैं। So thank you, thank you for watching this. अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thank you. मिलते हैं अपन अब इससे आगे पढ़ेंगे अपन नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट लेक्चर में, तो वहाँ पर आप देखिएगा और देखते रहिएगा। Thank you. अगर आपके पास में कुछ भी, कुछ भी मिसअंडरस्टैंडिंग, कुछ भी चीज़ समझ में नहीं आ रही है तो उसको आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और पूछ सकते हैं। Thank you.